So guys welcome to Daily Football Madness और transfer deadline day is almost over. अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो दस ग्यारह बज रहे हैं, सिर्फ एक घंटा रह गया है। जर्मनी की बात कर रहा हूँ, एक घंटा रह गया ट्रांसफर विंडो के एंड के ऊपर। बट the good news, अब गुड न्यूज़ है ये, क्या अच्छी न्यूज़ है बुरी न्यूज़ है, जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ वो तो आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में, और ऑब्वियसली मैं भी रेट करूंगा ट्रांसफर मार्केट को, आप भी बार्सिलोना की जो ट्रांसफर विंडो है, मार्केट है, उसको रेट करें कमेंट सेक्शन के अंदर। आ, सबसे पहले तो the two Joaos have joined FC Barcelona. काफ़ी ज़्यादा ड्रामा रहा ऑब्वियसली पिछले दो तीन साल में हमने देखा है कि डेडलाइन डे डेडलाइन डे के ऊपर बार्सिलोना का ट्रांसफर से को लेकर तो ड्रामा होना ही होता है। एक तरफ वो जो है वो जेरार्ड रोमेरो चीखते रहते हैं, फैब्रिजियो रोमानो का ही एक्चुअली सब वेट कर रहे होते हैं ताकि वो here we go करें कंफर्म, बाकी सारे चीखते चुकते रहते हैं, ये वो ऐसे ये सब चलता रहता है, ठीक है। तो ये सब खैर चलता रहा और अभी भी कुछ चीज़ें होनी बाकी हैं, लेकिन Joao Felix और कंसेलो जो है वो बार्सिलोना ज्वाइन कर चुके हुए हैं, फाटी जो है वो ब्राइटन जा चुके हुए हैं। आ, उसके अलावा आब्दे की न्यूज़ अभी तक कंफर्म कोई नहीं है, रियाल बेटिस के साथ डील ऑफ हो चुकी है, तो अभी भी निगोशिएशन चल रही हैं। वुल्व्स, नॉटिंघम फॉरेस्ट और एक दो और क्लब्स इंटरेस्टेड हैं, तो अभी तक यही प्लान लग रहा है कि आब्दे will leave, लेकिन हो भी सकता है because अभी एक घंटा रह गया और अभी तक जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, here we go नहीं हुआ आब्दे को लेके, लेकिन हो सकता है और ये भी हो सकता है कि वो रुक जाए, वो नहीं उनका कोई डील हो सके because एक ही घंटा रह चुका हुआ है। तो खैर ये तो जब आप सुबह वीडियो देख रहे होंगे तब आपको पता चल रहा होगा कि आब्दे की सिचुएशन के ऊपर क्या हुआ है। इसके अलावा Eric Garcia Girona here we go हो चुका है, ठीक है, इसके ऊपर भी हम डिस्कशन करते हैं। और एक प्लेयर है Mamadou Fall, ये बार्सिलोना एथलेटिक ने साइन किया और अनाउंसमेंट भी हो चुकी है, तो समझ लें कि इसका भी here we go हो चुका है दो तीन दिन से, दो दिन से बल्कि कल से इसकी जो है वो न्यूज़ चल रही थी। अब मेन चीज़ डिस्कस कर लेते हैं कि भाई क्या अच्छा हुआ क्या बुरा हुआ। To be very honest, being a Barca fan, it was a very, I think आप सब जो है वो रिलेट कर सकते हैं, it was a very exhausting window. पैसा बारसा के पास था नहीं, हम कितने ज़्यादा प्लेयर्स के साथ लिंक हुए कि मेक मेसी, जुबिमेंडी, नेमार, पता नहीं यार, मतलब I can't even, Brozovic, I can't even count. और हमने टू बी वेरी ऑनेस्ट अगर लोन फीस नहीं जाती, यहाँ पे कोई लोन फी नहीं होती uh, जाओ Joao Felix के लिए, तो बारसा का जो <laughs> स्पेंड है वो 3.5 मिलियन यूरोस रहा है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि uh, कितनी मुश्किलें रही हैं बार्सिलोना को। एड के ऊपर तो गारंटी जो है वो खुद पैसे रखा के देनी पड़ी एज पर रिपोर्ट्स लपोर्टा को प्लेयर्स रजिस्टर करने के लिए, तो बहुत बड़े इश्यूज थे। टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं बहुत क्रेडिट देता हूँ यहाँ पे, हमने बहुत से प्लेयर्स को ऑफलोड किया, ठीक है, बहुत से प्लेयर को लोन आउट किया, लंगले वेज बिल रिड्यूस किया, we are well on track as far as wage structure is concern. But बहुत से प्लेयर गए, डेम्बले गए, स्नेक ने डसा, ठीक है, चलो वो अच्छा हो गया, फाइनली आंखें खुल गई हमारी फैन बेस की। तो बहुत सी चीज़ें हुई और हमने देखी।
It was a very frustrating transfer window because the reality is के फाइनेंशियली कितने प्लेयर चले गए, कितने वेजेस चलेगी, पीके की चलेगी, बुस्केट्स की चलेगी, जॉर्डी अल्बा की चलेगी, लांगले की चलेगी, फिर भी आप प्लेयर रजिस्टर करने में स्ट्रगल कर रहे थे। तो this is the story, this is the reality of FC Barcelona. ये आप एक्सेप्ट कर लें, ये दो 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 सीजन तक एटलीस्ट मिनिमम मिनिमम चलेगा अगले दो साल तक। तो ये रियलिटी है बारसा की। और अब आप देख लें कि Joao Felix और कंसेलो की भी डील डेडलाइन डे के ऊपर हुई है, जो कि नॉर्मली होनी नहीं चाहिए। ये दो वही दो वो ये वही दो प्लेयर हैं जो आना चाहते थे। जो प्लेयर आना चाहता होता है उसकी डेडलाइन डे तक नहीं जाती जब तक क्लब के अंदर मसले ना हो। तो बारसा के अंदर मसले हैं, ठीक है। Joao Felix ने, अच्छा अब एक एक करके जो है वो बात कर लेते हैं, but it was a frustrating, I am glad it ended और मुझे लगता है कि it was a decent transfer window for Barcelona. अब मैं तो पर्सनली रेटिंग दूंगा इस फाइनेंशियल सिचुएशन में, गुंडोगन साइन किया, इनिगो मार्टिनेज आपने साइन किया और रोमेओ साइन किया 3.5 मिलियन में जो कि वर्क कर रहा है, विक्टर रोक जो कि विंटर के अंदर आएंगे। उसके अलावा Joao Felix, Cancelo, भाई टू बी वेरी ऑनेस्ट ये बहुत अच्छी ट्रांसफर विंडो रही है बार्सिलोना के लिए इस फाइनेंशियल सिचुएशन के अंदर। uh, और आई थिंक पुल है, ऑब्वियसली बारसा का पुल है और जिसकी वजह से बारसा को हेल्प मिल रही है, वरना फाइनेंशियली तो 3.5 मिलियन यूरोस भाई, come on, 3.5, just 3.5 million euros. So this is absolutely amazing to be very honest. I have to say कि भाई आप जितना मर्जी, आपको शायद कोई साइनिंग पसंद नहीं हो सकती, मुझे भी ऐसा हो सकता है, लेकिन you have to give it to Laporta and management के भाई मतलब इस फाइनेंशियल सिचुएशन में ये इतने पाँच छः प्लेयर जिनके मैं नाम ले रहा हूँ ये लेके आना, चाहे लोन पे चाहे जो मर्जी है, it's it's a massive job they have done. तो गाइस अब बात कर लेते हैं Joao Cancelo. Obviously Joao Cancelo में तो कोई डाउट की बात नहीं है, we wanted Joao Cancelo, Joao Cancelo wanted Barcelona और हमको ज़रूरत भी है, राइट बैक भी खेल लेते हैं, लेफ्ट बैक भी खेल लेते हैं, बड़े वर्सटाइल प्लेयर हैं, तो ये तो हम बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुके हुए हैं, ठीक है। आंसू फाटी चले गए हैं ब्राइटन, बहुत अच्छी बात है बारसा के लिए भी, आंसू फाटी के लिए भी, चेंज ऑफ सिनेरियो, मिनट्स मिलेंगे, कॉन्फिडेंस आएगा। प्रीमियर लीग जैसा क्लब है बारसा के लिए भी अच्छा है बिकॉज वो देख पाएंगे कि कितना मैक्सिमम पोटेंशियल है। हम बारसा फैंस के लिए भी अच्छा है कि यार वो प्रीमियर लीग के अंदर अगर सर्वाइव कर सकते हैं तो ऑब्वियसली वो कहीं पे भी कर सकते हैं as far as fitness is concern, कि क्या वो, वो दोबारा आंसू फाटी रिवाइव हो सकता है जो इंजरी से पहले था, तो ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा। और ऑब्वियसली कोई ऑब्लिगेटरी ऑप्शन नहीं है, सिर्फ uh, कोई परचेज ऑप्शन भी नहीं है, he will come back to, it's a safe safe deal, ठीक है। अच्छा अब आबदे की बात कर लेते हैं, कंसेलो की हमने बात कर ली, आंसू फाटी, आबदे यार देखो दस मिलियन के अंदर ना एक प्लेयर ट्राई नहीं किया हमने, मतलब उस हम हमको पता नहीं लग पाया कि भाई उसका क्या पोटेंशियल था। तो ये एक चीज़ मुझे थोड़ी सी तंग करती है और दूसरी चीज़ मुझे ये तंग करती है कि 10 मिलियन यूरोस या 15 मिलियन यूरोस के अंदर रिपोर्ट हो रहा है, विच इज़ एब्सोल्युटली क्रेजी भाई। पता I don't know, Barca has to do something to become a better selling club because pull तो है लेकिन सेलिंग क्लब हम बिल्कुल भी अच्छा नहीं। फ्रैंक कैसी 15 मिलियन का प्लेयर है भाई, वो आबदे जो भी है भाई वो 15 मिलियन का नहीं है, आजकल की market 10-15 million is a decent player, ठीक है, 15 मिलियन का कहाँ है वो प्लेयर। तो ये सबसे ज़्यादा बड़ा दुख है। ऊपर से कुछ चीज़ें रिपोर्ट कर रही थी कि फाटी जो है वो सॉरी Abde को चावी चाहते थे कि वो रुकें और कुछ सोर्सेज ये रिपोर्ट कर रही हैं कि Abde was forcing his way out. अगर ये ट्रू है कि Abde is forcing his way out तो फिर तो भाई जो प्लेयर जाना चाहता है वो जाए, ठीक है, तो फिर तो मुझे कोई अफसोस नहीं है। फिर मुझे सिर्फ इस चीज़ का अफसोस है कि बारसा को सिर्फ दस पंद्रह मिलियन मिल रहे हैं। लेकिन अगर ये सब कुछ हो रहा था Joao Felix को एडजस्ट करने के लिए और ये सारी चीज़ें करने के लिए, तो I just don't agree with that, because आपको टेस्ट तो करना चाहिए था Abde को, because आपके पूरे स्क्वाड में फाटी चले गए, डेम्बले चले गए, सिर्फ एक ही डायरेक्ट प्लेयर और winger, pure winger and that is Abde. तो मुझे थोड़ा सा कंसर्निंग लगता है ये, बट अब देखते हैं कि Abde का here we, अभी तक मैं जब तक ये वीडियो बना रहा हूँ here we go नहीं हुआ, अब काफ़ी पॉसिबिलिटी है कि हो जाएगा, but let's wait and see, because either situations के अंदर मैं ना बहुत ज़्यादा खुश हूँ ना बहुत ज़्यादा उदास हूँ Abde की सिचुएशन में। अब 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 आ जाते हैं, अच्छा एरी गार्सिया, यार Eric Garcia was a domino effect और एज पर सोर्सेस सिटी ने ये रखी हुई थी। Obviously Girona same City group के अंदर ही आता है, अंडर ही आता है, तो एरी गार्सिया वहाँ पे होता तो कैंसेलो की डील अप्रूव होनी थी और फिर एरी गार्सिया वहाँ हो गया। चावी नहीं चाहते थे, कुछ चीज़ें हुई हैं। I think Abde वाली सीन और एरी गार्सिया वाला सीन चावी नहीं चाहते थे और उनकी विल के अगेंस्ट हुआ है। ये हमको बात थ्रू आउट द सीजन याद रखनी है कि even I think Joao Felix भी साइन, साइनिंग जो है वो चावी की नहीं है, ये लपोर्टा की साइनिंग है। मार्केटिंग को देखते हुए, जॉर्ज मेंडेस को देखते हुए, ये मुझे लग नहीं रहा एज पर सोर्सेज, जितनी भी मैंने सोर्सेज और रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, ठीक है। तो एरी गार्सिया चले गए हैं विच इज़ गुड. हमने मे बी अब मिकाइल फे को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, अलोंसो आपके फिफ्थ चॉइस सेंटर बैक होंगे, Eric Garcia by the way fifth choice centre back ही थे आपके। अम, उसके अलावा आपने फॉल, ऑब्वियसली Mamadou Fall को आपने साइन किया, हो सकता है कि वो टीम के अंदर इंटीग्रेट कर लें चावी, तो ठीक है, आपने एक बारसा एथलेटिक के लिए एक प्लेयर साइन कर लिया, एरी गार्सिया चले गए। अब फिफ्थ के ऊपर सेंटर बैक पे किसी ना किसी को प्रमोट करना पड़ेगा और एरी गार्सिया की भी लोन की ऑप्शन है, कोई परचेज ऑप्शन नहीं है, परचेज ऑप्शन भी नहीं है आई थिंक, शायद हो सकता है कि परचेज ऑप्शन हो लेकिन ऑब्लिगेटरी ऑप्शन कोई भी नहीं है, ठीक है। तो अब ये हो गया। अब आ जाते हैं एंड के ऊपर Joao Felix के ऊपर। भाई Joao Felix के ऊपर देखो टैलेंट तो है वो और हम पूरा सपोर्ट करेंगे, बारसा का प्लेयर है, I hope वो फ्लरिश करें, चाहे वो एक सीजन के लिए करें, चाहे बारसा के लिए मुश्किल हो अगले सीजन उनको दोबारा साइन करना because of जो एथलेटिको मैड्रिड मांगी, एथलेटिको मैड्रिड ने उनको कॉन्ट्रैक्ट भी एक्सटेंड कर दिया। I think Atletico Madrid ने भी यहाँ पे फायदा उठाया है, फेलिक्स को कि कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर दिया, सैलरी उनकी कम होगी, अब कल को उनको लोन भी करना पड़ेगा, किसी को बेचना भी पड़ेगा, तो सैलरी का एटलीस्ट इशू नहीं होने वाला Joao Felix की। और यहाँ पे बार्सिलोना के लिए भी हेल्प हुई है because अब जब उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड किया तो उनकी सैलरी भी कम हो गई है, तो हो सकता है कि सिर्फ मतलब तो बारसा के लिए भी उतना इशू नहीं है। तो I think ये इतना बड़ा इशू नहीं है जो उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड किया, ये दोनों पार्टीज के लिए, तीनों पार्टीज के लिए बल्कि अच्छा है। अब I we really wish and hope कि अपने पोटेंशियल के ऊपर फाइनली बहुत बातें होती थी भाई वो सिस्टम गलत सिस्टम में खेल रहे हैं, अच्छा प्लेयर है भाई, आप बारसा का सिस्टम है, आप ऑब्वियसली बहुत डिफरेंट है यहाँ पे एथलेटिको मैड्रिड के सिस्टम से। Now it's your time to shine, to show the world कि क्यों एथलेटिको मैड्रिड ने या किसी भी टीम ने आपके लिए हंड्रेड मिलियन से ज़्यादा पे किए थे, तो आपका टाइम है, it was your dream, you are living your dream. आपने जैसे अपने मुंह से कहा है, do your best.
कहाँ खेलेंगे? Interior, left interior, right interior के ऊपर ही वो खेलेंगे। लेवांडोस्की की गैर मौजूदगी के अंदर वो फॉल्स नाइन भी खेल सकते हैं। विंटर के अंदर जैसे मैंने कहा है कि ठीक है अगर आप चले भी जाते हैं तो मुझे इतना बड़ा इशू इसलिए नहीं है, इसलिए नहीं है बिकॉज हो सकता है विंटर, हो सकता है कि विंटर के अंदर विक्टर रोक आ जाएंगे जो कि एक डायरेक्ट प्लेयर है, तो आपको ऑप्शन मिल जाएगी विंटर ऑनवर्ड्स, राइट, जनवरी फरवरी जनवरी ऑनवर्ड्स, ठीक है। तो Joao Felix, I have a mix feeling. मुझे बस ये इस चीज़ का थोड़ा सा कंसर्न है कि शायद ये चावी की साइनिंग नहीं है, तो शायद इसके अंदर कोई इशू ना हो जाए, बिकॉज अभी एक रिपोर्ट आई है कि Xavi is asking for another, अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ कि is he wants another forward. Abde और आंसू फाटी दोनों गए हैं तो उसकी जगह सिर्फ Joao Felix आए हैं, तो ही वांट्स अनदर स्ट्राइकर। इसका मतलब ये है कि काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं कि Joao Felix की जो डील है या साइनिंग है वो चावी की साइनिंग नहीं है। बट आई रियली होप कि वो अच्छा परफॉर्म करें, एक सीज़न है, बारसा के लिए अच्छा करें, चैंपियंस लीग में बड़े मैचेस के अंदर बारसा के लिए अच्छा करें। और I am यार to be honest, as I said, I rate nine out of ten for this transfer window. I am actually satisfied कि बार्सिलोना ने इस लिमिटेशंस के अंदर बहुत अच्छी, बहुत सी दुनिया की टीम से, जितनी भी टीम्स हैं उनसे बहुत अच्छी ट्रांसफर विंडो निकाल ली है। तो I am happy, I am excited for the season. और आई थिंक हमें थोड़ा सा ओवर क्रिटिकल नहीं होना चाहिए, हमको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। मैं भी नहीं चाहता था Joao Felix आए, मैं चाहता था Abde और आंसू फाटी ही रुकें और बारसा कंसेलो और फर्स्नाडा को साइन करके ट्रांसफर विंडो बंद करे। But this is how it is, we have to accept it and we have to support our club. So guys, ये मेरा ओपिनियन था और ये न्यूज़ थी। अपना ओपिनियन दें regarding all the transfer deadline और बार्सिलोना ट्रांसफर विंडो, अपना रेटिंग दें कमेंट सेक्शन में। लाइक सब्सक्राइब शेयर की enjoying football. Until next time, it's a goodbye from me, Visca Barca.